आप सभी प्रिय दर्शकों का बहुत बहुत स्वागत है इस नई वीडियो में। आज हम चर्चा करेंगे आस्क योर क्वेश्चन सीरीज के क्वेश्चन नंबर 306 से 315 की। आज का प्रश्न रिलेटेड होगा Future Group के लेटेस्ट अपडेट और जो थोड़ा सा गिरावट अभी भी चल रही है Future Group में, वो कहां तक जा सकती है और क्या आगे की प्रक्रिया हो सकती है, उसका विश्लेषण किया जाएगा। चलिए चलकर शुरुआत करते हैं क्विक रैपिड फायर राउंड के लिए। क्वेश्चन नंबर 305 पूछा गया है दीप दुबे जी के द्वारा। इनका प्रश्न है, सर 5% मतलब कितना मेरे 8,800 शेयर Future कंज्यूमर लिमिटेड दस रुपए दो पैसे में है। तो दीप जी, सबसे पहले आपका बहुत बहुत आभारी हूं, आपने प्रश्न पूछा है। आपका बच्चा बहुत ही क्यूट है, गॉड ब्लेस हिम। हम बात करेंगे कि 5% का क्या मतलब होता है। तो देखिए, समझिए इस बात को, 5% आपका पूरे पोर्टफोलियो साइज का एलोकेशन होना चाहिए एक पर्टिकुलर कंज्यूमर ग्रुप में। फॉर एग्जांपल फ्यूचर कंज्यूमर में आपने अगर शेयर खरीदे हैं तो यहां पर देखते हैं आपके पास 8,800 रुपए के शेयर हैं 10 के भाव में, तो मोटा मोटा लगाएं तो आपके पास आठ एटी एट थाउजेंड रुपीज के शेयर हैं आपके पास Future Group के। इसका मतलब अगर आपको पोर्टफोलियो का साइज आपका यहां पर करीब करीब 44 लाख का है तो आपका 5% पोर्टफोलियो Future Group फ्यूचर कंज्यूमर में है, वरना आपका पोर्टफोलियो से ज्यादा है। तो आप, आपको शायद समझ में आया। अगर सिंपल सिंपल बात करें, 1 लाख रुपए का अगर किसी का पोर्टफोलियो है तो उसको फ्यूचर कंज्यूमर या किसी भी Future Group के शेयर में सिर्फ और सिर्फ 5,000 रुपए इन्वेस्ट करने का सलाह दी जाती है हमारी तरफ से। ये एक सिंपल एग्जांपल था। क्वेश्चन नंबर 307 पूछा गया है मोहित कृष्णा जी के द्वारा। इनका प्रश्न है, I am holding 1000 share at one twenty two rupees fifty paisa, when can I come in profit? After CCI approval how much time it will take for completion of the deal, meaning relisting of the share? तो बहुत अच्छा क्वेश्चन है, दोनों टाइमलाइन बहुत अच्छी इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन, एक मंथ के बाद में सीसीआई का जब अप्रूवल आता है तो आपका Price यहां पर 122 के ऊपर पहुंच जाना चाहिए हमारे हिसाब से। अगर फॉर एग्जांपल सीसीआई का अप्रूवल 15 नवंबर को आता है तो इसका मतलब 15 दिसंबर तक आपका Price 122 हो जाना चाहिए as per our understanding. This is our point of view, we may have full right to stand corrected, but based on our calculation this is what it is. और जब सीसीआई अप्रूवल हो जाए, जो रिलिस्टिंग है, जहां तक उम्मीद है हमारे हिसाब से, that is CCI approval is part of that process, और हमारे हिसाब से मई जून 2021 में इसका रीलिस्टिंग हो सकता है। Please consult your financial advisor before investing in trading. Next question, question number 308 पूछा गया है पवन त्यागी जी के द्वारा। सर मेरे पास Future Retail के 5000 शेयर है 108 के भाव में, सर प्लीज हाइड करें, I think इन्होंने बोला होगा होल्ड करें, मैं क्या करूं? तो हाँ बिल्कुल पवन त्यागी जी, आपको होल्ड करना चाहिए। आपका Price थोड़ा सा हायर है हमारे Price के कंपैरिजन में, बट अगर आप 5% के आसपास इसको होल्ड करते हैं तो प्लीज अपने होल्ड कीजिए। टारगेट फॉर 170, टारगेट का ड्यूरेशन रहेगा 3 से 6 महीने के लिए।
Next question, question number 309, Shukla R K ji के द्वारा प्रश्न पूछा गया है, sir I have 30% of Future Group share in our portfolio, what can I do? तो शुक्ला जी ठीक है, चलिए आपने सबसे पहले एटलीस्ट एक्नॉलेज किया कि आपने 30% का Future Group का शेयर किया गया है। आप बुरा मत मानिएगा, पर ये गलत स्ट्रेटजी है। हम अपने चैनल पर हमेशा बोल रहे हैं किसी भी एक कंपनी में, स्पेशली स्मॉल कैप और मिड कैप में आपको 5% से ज्यादा नहीं करना चाहिए। अब इसके क्या कर सकते हैं, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है। अब हमें आपने ये नहीं बताया कि आपका एवरेज प्राइस कितना है, तो हम अज्यूम कर रहे हैं एक हाइपोथेटिकल नंबर यहां पर कि आपका एवरेज प्राइस 110 रुपए का है। तो जब भी आपका प्राइस सीसीआई अप्रूवल के बाद उस एवरेज प्राइस के आसपास पहुंच जाएगा तो आप अपने पोर्टफोलियो को प्लीज एडजस्ट कर लीजिए, इसके कुछ क्वांटिटी को थोड़े से प्रॉफिट में बेच दीजिएगा और उसके अलावा 5% आप लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकते हैं और फिर दूसरे स्टॉक्स आप सेलेक्ट कर सकते हैं। हमारे चैनल पर 14 से ज्यादा वीडियो है, आपको जो स्टॉक अच्छा लगे वो सेलेक्ट कर लीजिए, या फिर अगर आपको कोई नया स्टॉक बनवाना है तो वो भी बता दीजिए, उसको आप सेलेक्ट, हम आपके लिए वीडियो बनाने के लिए तैयार हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 310 पूछा गया है अरिदनम घोष जी के द्वारा, as this is Indian company so it is expected to make it favour of Indian business to mitigate Indian government and public losses. So Singapore arbitration will agree to it. तो देखिए अरिंदम जी, आपका प्रश्न सही प्रश्न है। Arbitration in India will take care of Indian law also. जो आर्बिट्रेशन सिंगापुर में है उन्होंने सिर्फ और सिर्फ डील के एग्रीमेंट के बेसिस पर अपना डिसीजन लिया है, जो उनको आर्ग्यूमेंट प्रस्तुत किया उसके बेसिस पर उन्होंने लिया है डिसीजन। यहां पर अब जब कोर्ट केस चलेगा तो उसमें सीधे के सीधे एफडीआई लॉ का एक क्लॉज है कि रिटेल सेगमेंट में अभी एफडीआई इन्वेस्टमेंट अलाउड नहीं है, इसलिए Amazon is not holding any ground for us. Next question दोस्तों, वेल्थ क्रिएट करनी है तो लॉन्ग टर्म का इन्वेस्टमेंट आपको 80% में रखना है, 20% से ट्रेडिंग कर सकते हैं। अगर आप हमारी ट्रेडिंग सर्विस चाहते हैं तो मेल ड्रॉप कीजिए, we manage the portfolio as well along with this intraday trading. Next question, question number 310 पूछा गया है एच ट्रैप जी के द्वारा, ये पता नहीं इनका शायद निकनेम है। Future retail, what is the current limit percentage, is it 5%, 10% और 20%? तो सिंपल आंसर है अभी के लिए ये 10% है। Considering it should go upper circuit, how fast it is expected to rise. तो देखिए इस बात का ध्यान रखिए कि ये जो परसेंटेज वेरिएंस है ये चेंज होता है। अभी इसका 10% है, जब कंटिन्यूअसली ये 10% तक हिट करेगा तो उसको फिर 5% पर रिड्यूस कर दिया जाएगा। तो आपको ये चीज का ध्यान रखना है, this is pre defined by NSE and BSE, और आपका ब्रोकर उसके अकॉर्डिंगली अपने आप से हर डे पर उसको एडजस्ट कर देता है, तो आपको ब्रोकर के थ्रू सारी इंफॉर्मेशन पता लग जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 312 पूछा गया है अक्षय गर्ग जी के द्वारा। अक्षय जी का प्रश्न है, ये पूना से है, धन्यवाद अक्षय जी अपना लोकेशन बताने के लिए। एफईएल 5000 share buy at nineteen rupees five पैसा।
इस प्राइस का ब्रेकडाउन कब तक हो सकता है? सो आई थिंक ये पूछना चाह रहे हैं कि इसके ऊपर कब तक जा सकता है। तो अक्षय जी देखिए, हमारी कैलकुलेशन के accordingly it might take a while to go for this price. हमारा एफवीएल का लॉन्ग टर्म का प्राइस तीन साल का चौंतीस रुपए है after the approval and everything. अब आपका प्राइस उन्नीस रुपए कब जाएगा, आपने स्पेसिफिक क्वेश्चन पूछा है। ओनली आफ्टर एफसीसीआई अप्रूवल ये जा सकता है और उसमें जाने में शायद हो सकता है तीन महीने तक का भी टाइम लग जाए सीसीआई अप्रूवल के बाद में, क्योंकि जब तक कई पॉजिटिव ट्रिगर नहीं आएंगे तब तक ये आपके प्राइस के ऊपर नहीं जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन 313 सुमित कुंग, कुंगर जी का प्रश्न है, 200 शेयर 95 पर होल्ड है, व्हाट टू डू? तो सुमित जी आपका प्राइस हमारे प्राइस से तो बेटर है डेफिनेटली, हम होल्ड कर रहे हैं, हम आपको सलाह करेंगे आप भी होल्ड कीजिए। हमारा, हमारा एवरेज प्राइस जो है 97 का है और हमारा टारगेट इसका 170 का, जैसे हमने अभी शुरू में बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 314, आइवन दियास जी का प्रश्न है, Future Group does not have the time nor the financial muscle to play the tit for tat game with Amazon. तो आइवन जी आपने बहुत अच्छा प्रश्न पूछा है, बहुत अच्छा लॉजिक से क्वेश्चन पूछा है। इसका हम सिलेक्शन भी इसीलिए किया है कि दूसरे लोगों को भी इस इंफॉर्मेशन से थोड़ा फायदा मिलेगा। तो आई एग्री विद यू कि Future Group के पास इतना बड़ा फाइनेंशियल इंस्टीट्यूट नहीं है कि वो अमेजन जैसे बड़े कंपनी के साथ टक्कर ले सके, नॉट अलोन फॉर श्योर, ये बात हम एग्री कर रहे हैं, पर अकेले नहीं है वो अभी, इसके साथ रिलायंस मिला हुआ है और रिलायंस और अमेजन का 36 का आंकड़ा है रिटेल सेगमेंट में। तो Future Group को एक, एक जंग की तरह से लड़ा जाएगा दोनों ग्रुप के थ्रू, अमेजन और रिलायंस के थ्रू, और जो भी सपोर्ट चाहिए कि Future Group को रिलायंस प्रोवाइड करेगा, चाहे वो फाइनेंशियल मसल हो, चाहे वो टाइम। आई एग्री क्योंकि यहां पर टाइम की थोड़ी सी पाबंदी है, इसीलिए हाई कोर्ट में जो केस गया है वो फास्ट ट्रैक में गया है और 10 दिन के अंदर उसका एक्सपेक्टेड रिजल्ट है आने के लिए। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो एक बार लाइक बटन दबाना, आपका बहुत मेहरबानी होगी। Next question and the last question is 315, पूछा गया है मैप्स फॉर यूपीएससी सिंप्लीफाइड, शायद निकनेम है इनका। If Future Retail wins whose share will be affected more, Reliance और Future Retail? ये भी बहुत अच्छा प्रश्न है। देखिए इसीलिए हम कहते हैं जब आप अपने प्रश्न भेजिए ताकि और दूसरे लोगों को भी इससे फायदा मिले। और आज ये दोनों क्वेश्चन जो लास्ट के हैं बहुत अच्छे प्रश्न पूछे गए हैं। As per our view it will be Future Group shares, not only Future Retail but all the Future Group sale which will get benefit more compare to Reliance. क्यों कह रहे हैं रिलायंस को कम बेनिफिट मिलेगा? क्योंकि Reliance has already run up with the stake sale based out of the deal. अगर आपको देखा हो डील से पहले जब तक स्टेक सेल नहीं हुआ था तब तक इसका प्राइस 1800-1900 रुपए के आसपास था और ये करीब करीब 2200 से ऊपर चला गया था उस टाइम पर रिलायंस का भाव, अगर आपको याद हो तो। तो इस हिसाब से Future Group का शेयर ऊपर ज्यादा जाने की चांस है। दोस्तों वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, हम टेलीग्राम चैनल पर भी हैं, चाहे तो ज्वाइन कर सकते हैं, और आपके लिए 4 वीडियो प्रस्तुत है हमारे लेटेस्ट 1400 कलेक्शन के वीडियो में से, आप जो चाहे देख सकते हैं। कोई प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में डालिए, will be more than happy to make the video for you. जय हिंद, जय भारत, आपका दिन मंगलमय हो। Bye guys.